श्री राम जय राम जय जय राम जय राम।
नमस्कार लवली फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Astrologer Sunil Shastri और आप देख रहे हैं ज्योतिष से जुड़ी कुछ विशेष और एडिशनल जानकारियां। तो आज मैं आपको एक एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा हूं और वो भी राहु और केतु के बारे में। तो जानते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, करबद्ध प्रार्थना है कि हमारे इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। तो दोस्तों, आपने कुंडली के अंतर्गत आपने देखा होगा कि राहु देव और केतु देव कभी भी कुंडली के अंतर्गत किसी के भी किसी भी एक घर में, कुंडली के किसी भी घर में एक साथ राहु और केतु दोनों ग्रह एक साथ युति बना करके नहीं होते। हमेशा जब भी आप देखेंगे राहु और केतु को, तो राहु केतु से और केतु राहु से ठीक सात घर का डिस्टेंस, सात घर की दूरी बना करके रहते हैं। इसका क्या कारण है? और यदि आपने देखा भी होगा राहु और केतु को एक साथ, तो वो हमारे इस वीडियो के थंबनेल पर, थंबनेल पर देखा होगा, जहां की राहु और केतु को मैंने एक ही चौथे घर में बैठा के रखा है। वो इसलिए कि इस तरह की सिचुएशन आज तक किसी की कुंडली में दिखाई नहीं दी। और वैसे भी ज्योतिष शास्त्र के अकॉर्डिंग राहु और केतु क्यों एक ही घर में एक साथ क्यों नहीं होते, जबकि और जो सूर्यादि नवग्रह हैं वो कभी ना कभी एक दूसरे के संग में कहीं ना कहीं दो, तीन, चार या पांच की युतियों में आ, किसी भी युति के अंतर्गत एक घर के एक घर में होते हैं। अब यहां पर राहु और केतु दोनों एक दूसरे से सातवें घर का डिस्टेंस होता है, लेकिन दृष्टि आपस में दोनों की मिलती रहती है। राहु की केतु पर होती है और केतु की राहु पर होती है, और यही सबसे बड़ा कारण है। मैं आपको इसके बारे में भी बताऊंगा कि क्यों राहु और केतु एक दूसरे से सात घर के डिस्टेंस पे होते हैं, क्यों एक साथ नहीं होते हैं, इसका साइंटिफिक रीजन भी और शास्त्रोक्त बात भी। तो दोस्तों, राहु और केतु का आपने देखा होगा कि राहु और केतु अच्छा फल भी देते हैं किसी की कुंडली में राहु या केतु, और बुरा भी देते हैं, और बहुत बुरा यानी कि भयानक भी फल देते हैं, और किसी को अच्छा फल भी देते हैं राहु या केतु। लेकिन यहां पर विशेष रूप से हम बात कर रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं कि राहु और केतु एक साथ क्यों नहीं होते हैं।
इसका रीजन क्या है? इसका रीजन मैं आपको बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। राहु और केतु की युति कभी नहीं देखी होगी, कभी हो नहीं सकती है, क्योंकि यहां पर जो रीजन है वो इसके अकॉर्डिंग है कि ज्योतिष शास्त्र के अंतर्गत, जैसे कि आप जानते हैं कि स्वरभानु नाम का जो दैत्य था, स्वरभानु, और वो दैत्य जो है चोरी से चुपके से देवताओं, अमृत पीते हुए देवताओं के मध्य जाकर के छुप के बैठ गया था। और सूर्यचंद्र ने बताया था, सूर्यचंद्र ने उसकी शिकायत कर दी भगवान से। तो हमारे जो बांके बिहारी लाल है, मोहनी अवतार में जब वहां पर थे तो वही अमृत पिला रहे थे, तो भगवान को पता लग गया। तो इसके कारण जो है अपने सुदर्शन चक्र से उस स्वरभानु के दो टुकड़े कर दिए। स्वरभानु के जब दो टुकड़े हो गए और इन राहु केतु ये दो रूप में परिवर्तन हो गए। सर से कटा तो वो राहु बन गया और नीचे का धड़ जो है बचा वो केतु बन गया। तो बाद में ब्रह्मा जी ने अब अमृत पी लिया था तो मर तो सकते नहीं थे, और अगर मर जाते तो अमृत पीने का मतलब ही क्या रह गया था, क्योंकि अमृत पीने वाले हमेशा सदा सर्वदा के लिए जीवित रहते हैं। तो इसलिए अगर मर जाते तो अमृत का जो अस्तित्व था वो समाप्त हो जाता, अमृत का मतलब ही खत्म हो जाता। और अगर आ, इसलिए और लेकिन शरीर कट गया और वहीं से ये दो आ, विभाजित हो गए, अलग-अलग हो गए। लेकिन बाद में ब्रह्मा जी ब्रह्मा जी ने जो एक सर्प का जो सिर है वो लगाया केतु पर, और सर्प का जो धड़ है सांप का वो लगाया राहु पर। इसलिए इस प्रकार से इन दोनों के शरीर पूरे हुए और तभी से ये इनकी गणना भगवान के अकॉर्डिंग ब्रह्मा जी के कहने पर सूर्यादि नवग्रहों में इनकी गणना होने लगी ब्रह्मा जी के कहने पर, क्योंकि उससे पहले तो सात ही ग्रह थे शनि तक के, सूर्य से शनि तक के ही सात ग्रह थे और यही सात ग्रह पूरा सिस्टम बनाते थे। लेकिन राहु और केतु, यही स्वर भानु नाम का जो दैत्य है, इसी के दो हिस्से होकर के राहु और केतु में परिवर्तन हुए। तब से ये राहु और केतु जो है आ, हो गए ग्रह। और कैसे ग्रह? बहुत खतरनाक।
लेकिन तभी से माना जाता है कि इनका चंद्रमा और सूर्य के साथ में जो ग्रह हैं, सातों ग्रहों में से सूर्य और चंद्रमा के साथ में इन दोनों राहु और केतु का बहुत बड़ा वैर है, क्योंकि उसी के कारण जो है इनका शरीर सुदर्शन चक्र से काटा गया उन दोनों के ही कहने पर, क्योंकि उन्होंने इनका भेद खोल दिया था। तो तभी से जो है सूर्य और चंद्रमा के साथ में इनका बहुत बड़ा झगड़ा है, मन मिटाव है, या आप ये कहें कि एक दुश्मनी है। लेकिन बात यहां पर यह आती है कि तब से राहु और केतु में इतना आक्रोश है, यानी कि स्वरभानु का आक्रोश है कि अगर ये दोनों, क्योंकि ये दैत्य है और इस दैत्य में इतनी शक्ति है, क्योंकि राहु और केतु अगर एक साथ अगर हो जाते हैं, यानी कि एक साथ होने का मतलब है जुड़ जाना, धड़ जो राहु है और धड़ जो केतु है, सिर जो राहु है, ये दोनों अगर एक वापिस में हो जाना, कुंडली के अंतर्गत दोनों का एक ही स्थान पर बैठने का मतलब है कि दोनों का शरीर आपस में मिलकर के एक हो जाना। और स्वरभानु नाम का दैत्य या ये राहु केतु में इतनी क्षमता है कि ये मानव का और देवताओं का अस्तित्व मिटाने की क्षमता रखते हैं और उसी तरीके से पूरे विश्व पर अपना प्रभाव जमा सकते हैं। आप देख रहे हैं केवल राहु या केतु के खराब होने पर पूरे विश्व में भयंकर तरीके से प्रॉब्लम्स आ जाती है। जैसे कि अभी कोविड नाइन्टीन की बात है तो कोविड नाइन्टीन जो है केतु के अपोजिट होने पर, केतु के दुष्प्रभाव के कारण जो है यहां पर कोविड नाइन्टीन का दौर चला। तो अकेला ग्रह जब इतना प्रभाव कर सकता है तो आ, ये दोनों राहु और केतु मिलकर के एक ही शरीर के अंतर्गत इतना बड़ा भयंकर प्रभाव कर सकते हैं कि पूरी दुनिया में भूचाल पैदा कर सकते हैं, पूरे दुनिया पर अपना बहुत दुष्प्रभाव कर सकते हैं। दोस्तों, राहु केतु का इकट्ठा होना कुंडली के अंतर्गत हो चाहे वैसे भी शारीरिक रूप से हो, राहु केतु का इकट्ठा होना मतलब विश्व भर के लिए भूचाल पैदा कर देना, पूरे संसार के लिए संकट पैदा कर देना, या फिर उस व्यक्ति की जिस व्यक्ति की सपोज that उदाहरण के तौर पर राहु और केतु की यदि युति एक ही घर में हो जाती है तो वो भयंकर परिणाम दे सकता है।
क्योंकि आप विश्व के लेवल के हिसाब से वर्ल्ड वाइड पूरे विश्व की यदि कुंडली आप अगर देखेंगे तो उसमें आपको समझ में आएगा कि राहु केतु जितना सर्वनाश, भयंकर आपदा, विपदा, संकट पैदा कर सकते हैं दुनिया के लिए, उतना कोई भी ग्रह नहीं कर सकता। सबसे बड़ा संकट और भयंकर परेशानी, चाहे वो कोविड 19 के रूप में हो, चाहे विश्व युद्ध के रूप में हो, चाहे वो भूखमरी के रूप में हो, चाहे वो किसी भी बीमारी के रूप में हो, किसी तरह की भी आपदा, भयंकर आपदा, सबसे बड़ी आपदा को जन्म देने वाले राहु और केतु की स्थिति के अकॉर्डिंग होता है। या तो राहु करता है या केतु करता है। बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स को क्रिएट करने वाले राहु और केतु ही है। इसीलिए ज्योतिष के माध्यम से देवताओं के द्वारा, या यूं कहें कि ब्रह्मा जी जो समस्त सृष्टि को बनाते हैं, तो जब इन्होंने अमृत पी लिया और राहु और केतु के रूप में परिणत हो गए, तो ये दोबारा से इकट्ठा ना हो, इसलिए उन्होंने जो है सर्प का सिर केतु को लगा दिया और धड़ राहु को लगा दिया, ताकि ये पूरा एक शरीर में दोबारा से इकट्ठा ना हो पाए। अगर ये जुड़ जाएंगे तो ये राहु जो है या स्वर भानु आप कहिए या राहु केतु का एक ही शरीर कहिए, एक साथ इकट्ठे हो जाएंगे तो वो दुनिया में शुभता रहेगी नहीं, धर्म धार्मिकता रहेगी नहीं, मानव मनुष्य और देवता रहेंगे ही नहीं, अच्छाई का अस्तित्व रहेगा ही नहीं, सिर्फ चारों तरफ परेशानी, विपदा, आपदा ही दिखाई देगी। और ऐसे व्यक्ति के जिसकी कुंडली में अगर सपोज that बैठ जाए तो उसकी जिंदगी पूरी तरीके से तहस नहस कर देंगे, यानी मैं तो ये कहता हूं जीने ही नहीं देंगे, क्योंकि मनुष्य के जीवन कभी अच्छाई तो कभी परेशानी तो कभी सहूलियत, कभी सुख तो दुख, इन दोनों के माध्यम से जिंदगी जी लेता है। आज परेशानी है, कल की आशा करता है तो अच्छा हो जाता है, आज अच्छा है तो कल दुख हो भी गया तो ज्यादा टेंशन नहीं लेता है। इस प्रकार से जिंदगी चल जाती है। लेकिन अगर हमेशा दुख ही दुख हो तो नहीं जी सकता। वही कारण है कि यहां पर राहु और केतु का इकट्ठा होने का मतलब है कि भयंकर परेशानी, ऐसी परेशानी जिसका कोई तोड़ नहीं, कोई उपाय नहीं। इसीलिए राहु और केतु को सात घरों के डिस्टेंस से रखा गया और हमेशा ही ऐसे रहते हैं। कभी भी आपने किसी की कुंडली में इकट्ठा नहीं देखा होगा बैठे हुए, राहु और केतु के एक ही घर में नहीं देखा होगा।
इनको अलग-अलग रखने के रीजंस बहुत हैं। एक तो इकट्ठा हो जाएंगे तो हमेशा ही परेशानी करेंगे। जैसे कि आपने देखा होगा कि आपने अपने बाल्यकाल में देखा होगा कि आप क्लासेस में जो है, जो क्लासेस पढ़ने के लिए, तो क्लासेस में अगर दो बच्चे शरारती हैं तो उनको इकट्ठा नहीं बैठाते थे। क्यों? क्योंकि अगर इकट्ठा बैठाएंगे तो पूरे दिन भर पूरी घंटे में वो शरारती ही करते रहेंगे, क्योंकि दोनों का मत, दोनों का माइंड एक जैसा है और दोनों जब एक मत हो जाएंगे तो फिर पूरी क्लास को ही खराब कर देंगे, औरों को भी नहीं पढ़ने देंगे, शरारतें करेंगे, परेशानी करेंगे, टीचर को परेशान करेंगे। तो इसलिए क्या करते हैं, जिन टीचरों को पता है कि दोनों शरारती है तो उनको एक साथ बैठने नहीं देते, एक को आगे बैठाएंगे तो एक डिस्टेंस, खूब डिस्टेंस मेंटेन कर देंगे। और उससे होता भी ये है कि जो जिसके साथ में बैठता है उसी की तरह से वो काम करता है। इसी तरीके से राहु और केतु को दोनों को अलग रखने का कारण भी यही है कि केतु को आपने देखा होगा, केतु का स्वभाव है कि वो जैसे ग्रहों के साथ में बैठता है, जैसे ग्रह की दृष्टि उस पर होती है, उसी प्रकार से वो आपके उस जहां बैठा हुआ है कुंडली के घर में, उससे संबंधित अच्छा फल देता है, उससे संबंधित ही फल देगा। अगर वो क्रूर ग्रह के साथ में बैठ गया तब वो केतु भी आपको अशुभ फल देगा। लेकिन यदि केतु अच्छे ग्रहों के साथ में उसका संबंध है तो वो आपको शुभ फल देगा। उसी प्रकार से राहु का भी है। अब राहु जो है वो अपने हिसाब से ही फल देता है, राहु नहीं सुनता। जैसे केतु का परिवर्तन हो जाता है, उसका दिमाग चेंज हो जाता है, उसका मन चेंज हो जाता है, उसका फल देने का तरीका दूसरे ग्रह के अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है। लेकिन यहां पर राहु नहीं चेंज करता। राहु सिर्फ कुछ ऐसी राशियां हैं जिन पर अच्छा फल देता है, लेकिन अपना स्वभाव और वो चीजें चेंज नहीं करता। जिसको भी कष्ट देगा तो अतुल्य देगा, क्योंकि राहु का स्वभाव है अनलिमिटेड। अगर परेशानी देगा तो अनलिमिटेड देगा। इसीलिए सभी नवग्रहों में सबसे ज्यादा कष्ट देने वाला जो ग्रह है वो राहु है, केतु है। और यही कारण है कि इनको दोनों को डिस्टेंस दिया गया, डिस्टेंस मेंटेन किया गया, इसलिए कि ये एक दूसरे की संगति में रहेंगे तो कभी शुभ फल देते देंगे तो कभी अशुभ फल देंगे। और ऐसा होता भी है, आपने चेक किया होगा, किसी की कुंडली में राहु की तो अच्छा फल देते, बहुत अच्छा फल देते, ऐसा फल और ग्रह नहीं दे पाते। और कहीं जो है इतना खराब दे पाते हैं, इतना खराब, इतना भयंकर फल दे देते हैं कि ऐसी जिंदगी कर देते हैं कि और ग्रह उनको अच्छी अच्छा मेंटेन नहीं कर सकते। शुभ फल देने के बावजूद भी उनके ऐसा फल होता है कि शुभता भी खत्म हो जाती है, है ना। जैसे कि राहु के तो शारीरिक अगर कोई परेशानी दे दें और और ग्रह उसको सुख देने के लिए धन दे दें, वैभव दे दे, नाम दे दे, यश दे दे, कीर्ति दे दे, गाड़ी घोड़ा बंगला दे दे, तो वो क्या करेगा बताओ। जब उसका शरीर ही खराब है, राहु केतु ने जब उसके शरीर की लंका लगा रखी है, तो वो समस्त साधन होंगे भी तो उसके लिए बेकार है, ध्यान ही नहीं रहेगा।
क्योंकि आदमी की अगर शरीर में पीड़ा होगी तो उसका ध्यान, संपूर्ण ध्यान जो है उस पीड़ा पर चला जाएगा, ना कि अपने पास रखे संसाधन, पैसा, धन किसी पर नहीं जाएगा। जब तक वो ठीक नहीं होगा तब तक वो उसके लिए सब बेकार है, है ना। उसी तरीके से दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों, यहां पर राहु और केतु का इकट्ठा ना होना यही रीजन है कि वो इकट्ठा हुए तो बहुत भयंकर परेशानी प्रदान कर देंगे, आपदा विपदा ले आएंगे, पूरे संसार पर भूचाल पैदा कर देंगे, संकट पैदा कर देंगे, अस्तित्व अच्छे अच्छाई का और जो भी आप एक्सपेक्टेशन अपनी लाइफ में अच्छा अच्छे के लिए जो भी संबंधित एक्सपेक्टेशंस जो भी आपकी हैं, मनोकामनाएं हैं, उन पर आप खरे नहीं उतर सकते, सुख मिल ही नहीं सकता। और अब जो लोग परेशान हो जाते हैं, बहुत जिंदगी से परेशान हैं, सुसाइड कर लेते हैं या पूरी जिंदगी भर बहुत बुरी तरीके से बहुत संघर्ष, बहुत बुरा उनके साथ होता है, तो वहां दोस्तों वो बुरा करने वाले जब आप देखेंगे तो राहु और केतु में से ही कोई ग्रह होगा। यही सबसे ज्यादा भयानक अशुभ फल देते हैं। इसीलिए दो भयानक ग्रहों को एक साथ इकट्ठा करना शुभ नहीं। इसीलिए ब्रह्मा जी के, क्योंकि ब्रह्मा जी सृष्टि करता है, तो ब्रह्मा जी के आदेश पर या ब्रह्मा जी के सृष्टि विचार पर उन्होंने विमर्श किया और कानून बनाया, लॉ बनाया, नियम बनाया कि राहु और केतु जो है वो एक दूसरे से इतने घरों की डिस्टेंस में रहेंगे और एक दूसरे के साथ मिलकर के नहीं रहेंगे, क्योंकि उन्हें पता है कि यदि ये साथ रहे तो फिर, यानी कि अगर वो साथ होते शुरू से तो आप और हम यहां नहीं होते मेरे हिसाब से, या होते भी तो किसी और रूप में होते। तो दोस्तों यहां पर राहु और केतु का एक साथ इकट्ठा होना यही रीजंस है, और इनके अलावा और भी बहुत सारे रीजंस होते हैं। राहु केतु ये भी रीजन है कि राहु सदा, देखिए सात ग्रह जो भी हैं वो सब रिस्पेक्टेड ग्रह है, सब रेपुटेड हैं और सब अच्छा फल देने वाले हैं। लेकिन अच्छा ही अच्छा सबको मिलता रहेगा तो फिर बुरा क्या चीज होती है? आपके या संसार के बुरे कर्मों का फल कैसे उन्हें मिलेगा? भाई जो बुरा किया उसका बुरा फल भी तो मिलना चाहिए, तभी तो वो अच्छा फल करेगा, अच्छे काम करेगा व्यक्ति। अगर किसी व्यक्ति को अगर अच्छे ही बुरे ही आ, आ, कोई अगर बुरे काम करता है तो उसे कैसे पता लगे कि भाई तुम बुरे काम करें, क्योंकि उसका फल देना पड़ेगा उसे, तब उसे पता लगेगा कि मैं बुरा कर रहा हूं, नहीं मुझे अच्छा फल चाहिए तो उसके लिए मुझे अच्छे काम करने होंगे।
तो यही कारण है कि यहां पर राहु केतु को भी इन शुभ ग्रहों के बीच में क्रूर ग्रहों के रूप में डाल दिया गया। तो ये कर्मानुसार व्यक्ति को, कर्मानुसार ब्रह्मा जी उनकी कुंडली में ये ग्रहों के रूप में आते हैं और फल प्रदान करते हैं। अब ये सभी ग्रह फल देते हैं, चाहे वो आप कर्मदाता फलदाता शनि की बात करें, सभी ग्रह अपना अपना फल देते हैं। ऐसा नहीं कि शनि ही कर्म फलदाता है, सभी फलदाता है। तो शनि अपने हिसाब से आपके कर्मों के अकॉर्डिंग फल देते हैं। इसी प्रकार से सारे ग्रह अपने अकॉर्डिंग, आपके कर्मों के अकॉर्डिंग आपको फ्रूट्स देते हैं। तो यहां पर ये सारे रीजंस हैं राहु केतु के दूर रहने के। उम्मीद है आपको समझ आई होगी बात। और आप चाहें तो कुंडली एनालिसिस प्रेडिक्शन के लिए आप हमसे बात कर सकते हैं हमारे इन नंबर्स पर। और मैं चाहता हूं कि यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज हमारे इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए ताकि ये वीडियो सबके पास पहुंच पाए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।